देखो सवाल क्या है सवाल यह है कि दो ट्रेन है एक इधर से इधर चली दूसरी इधर से इधर चली दूसरी की स्पीड दी है 28 किलोमेटर प्रती घंटा जब यह ट्रेन यहां से चलती है उसी टाइम यहां से चलती है सेम टाइम पे दोनों जब एक दूसरे की तरफ चलती हैं तो बीच में कोई स्टेशन आता है ये नहीं पता कौन सी जगह है मान लेते हैं चंडेगड से चली ट्रेन और एक दिल्ली से चली ट्रेन दोनों जो है एक रास्ते से जाएंगी अलग-अलग ट्रेक पे जाएंगी और बीच में वो एक जगह पे कहीं किसी स्टेशन पे मिलेंगी मान लेते हैं ये कुरुक सित्रा मिलती है कुरुक सित्रा ये ट्रेन मिलने के बाद फिर जो है पहले वाली ट्रेन अपने चंडेगड की तरफ आ गई और दूसरी ट्रेन जो है यहां से दिल्ले की तरफ चली गई जब ये मिलने के बाद अपने अपने डेस्टिनेशन पे गई हैं तब उनका टाइम दिया है कितने गंटे लगे इसको इतने गंटे लगे इसको आठ गंटे लगे पहली वाली की स्पीड दूसरी वाली की स्पीड दी हुई थी S2 की तो अब पूछा है कि बताइए पहली वाली कितने स्पीड से चल रही हो भी तो ये सवाल क्या पूछा है ये समझा कैँ अब इसके लिए हम शॉर्टकट फॉर्मूला लगाते है S1 बाइ S2 बराबर अंडर रूट T2 बाइ T1 S1 क्या है पहली वाली की स्पीड है S2 जो है वो दूसरी वाली की स्पीड है T1 क्या है पहली वाली ट्रेन को जब दूसरी मिलने के बाद जो टाइम लगा है वो T1 है मुलाकात होने के बाद destination पे पहुंचने का जो time है वो T1 है और दूसरी वाले का time T2 है meeting के बाद destination पे पहुंचने का इसका under root करते हैं ये इसका short trick होता है अब इसमें T1 की value दी है 6 सही 1 बटा 8 इसको हमने खोल लिया 6 थे 48 और 1 उननचास बटा 8 T2 है पीरा पूरा 8 गंटे दिया है तो 8 बटा 49 बटा 8 और ये 49 बटा 8 इस 8 के बराबर में उल्टा होके लग जाएगा एक के बटा दूसरा होता है जब तो 8 बटा 49 अठोटी 64 बटा 749 हो गया और ये under root का मतलब होता है कि ये किसका square है तो 64 8 का square है उननचा 7 का square है तो पूरा under root हट गया 8 बटा 7 आवर्स आगे गंटे आगे इसको मैंने जगह ना उनने की वज़े से यहाँ पे लिख दिया S1 बटा S2 के सामने ये आगया इस पूरे की value आगे under root T2 बाई T1 के दूसरी की speed दे थी 28 तो 8 बटा 7 बराबर S1 बटा 28 निच्चे वाले से निच्चे वाले कटते हैं उपर वालों से उपर वाले कटते हैं उपर निच्चे एक ही साइड में हो तो वो कटते हैं बराबर के case में कटते हैं सामने सामने वाले तो 7 चोक 28 ये हो गया अब इसको इसकी गुणा इसके साथ इसकी गुणा इसके साथ तो S1 की स्पीड कितनी आगए 8 चुका 32 किलोमेटर परावर आगए ठीक है बात समझाई clear है now next